नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य प्रमोद उपाध्याय अपने इस कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ मासिक राशिफल के साथ। मिथुन राशि वालों का अप्रैल का महीना किस तरीके का रहने वाला है, इसी पे आज मैं आप सभी के साथ चर्चा करूंगा। सबसे पहले ग्रहों की स्थिति पे एक नज़र डाल लेते हैं। ये जो आपको यहाँ पे जन्मांग चक्र दिख रहा है, इसमें बता दूं कि मिथुन राशि में राहु ग्रह विराजमान रहेंगे, वहीं पे चंद्रमा कर्क राशि में विराजित हैं जो कि हमेशा बदलते रहते हैं। धनु राशि में केतु ग्रह विराजमान है, वहीं मकर राशि में गुरु, शनि एवं मंगल ग्रह विराजित रहेंगे। बुध ग्रह कुंभ राशि में विराजमान है, वहीं सूर्य मीन राशि में विराजित हैं जो कि 14 अप्रैल 2020 को राशि को परिवर्तित करके और मेष राशि में उच्च के हो जाएंगे। आइए प्रारंभ करते हैं सबसे पहले कि ये महीना आपके लिए आपके औरे के दृष्टिकोण से किस तरीके का रहने वाला है। सबसे पहले आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस इस महीने बहुत ही बेहतर दिखाई दे रहा है, लेकिन जल्दबाजी में किसी भी तरीके का डिसीजन लेने से आपको इस महीने में बचना चाहिए, अन्यथा जल्दबाजी में लिया हुआ डिसीजन आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। इसलिए संभल कर चलेंगे तो बहुत सारे लाभ आपके जीवन में इस महीने मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं पे अब धन की स्थिति की बात कर लेते हैं तो धन से संबंधित चीज़ों को लेकर थोड़ा सा आपको सावधानी पूर्वक आगे बढ़ने की ज़रूरत रहेगी, अन्यथा आपका धन कहीं नुकसान हो सकता है या फिर धन कहीं पे अगर अटका या फंसा हुआ है तो उसकी आने की जो संभावनाएं हैं वो थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है, इसलिए एफर्ट थोड़ा सा आपको अधिक लगाना पड़ेगा। कुटुंब यानी कि आपके परिवार वालों के साथ आपको बेहतर तालमेल बनाकर इस महीने चलने की ज़रूरत है, अन्यथा किसी भी तरीके का डिस्प्यूट हो सकता है जिससे आपकी समस्या और अधिक बढ़ सकती है। बात कर लेते हैं संतान से संबंधित किस तरीके का फलाफल रहने वाला है। संतान संबंधित चीज़ों को देखा जाए तो वहाँ पे संतान से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वह बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है। संतान से अगर किसी तरीके की परेशानी थी वह परेशानी दूर होगी। साथ ही साथ में संतान से रिलेटेड जो लोग प्लानिंग कर रहे हैं उनके लिए बड़ा ही शुभ समय दिखाई दे रहा है। प्रेम करने वालों के लिए बड़ा ही शुभ समय रहेगा। इस समय अगर किसी भी तरीके का प्रेम के अंदर स्थिति गड़बड़ हो रही है तो वह काफ़ी सुदृढ़ अवस्था में जाएगी, मधुर प्रेम की संबंध स्थापित होगा। साथ ही साथ में बात करते हैं शत्रुओं की स्थिति किस तरीके की रहने वाली है। शत्रु थोड़ा सा प्रभावशाली रहेंगे इस महीने में, शत्रुओं से संभल कर चलने की आवश्यकता है, अन्यथा शत्रुओं को हल्के में न लें, अन्यथा आपका नुकसान होना लगभग तय दिखाई दे रहा है। रोग अगर किसी भी तरीके का है आपके शरीर में पहले से, उसका कहीं ना कहीं इस महीने में आपको इलाज मिलेगा और किसी वैद्यराज से मुलाकात हो जाएगी, जिससे उससे आप निजात पाने में काफ़ी हद तक कामयाब रहेंगे। कोर्ट कचहरी से रिलेटेड अगर समस्या पहले से चली आ रही है तो उससे आप इस महीने छुटकारा प्राप्त करने में काफ़ी हद तक कामयाब रहेंगे। बात कर लेते हैं पार्टनरशिप की। व्यापार से रिलेटेड अगर किसी भी तरीके का पार्टनरशिप करना चाहते हैं, पार्टनरशिप के अंदर डिस्प्यूट चल रहा है, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं है पार्टनर के साथ में, तो वहाँ पे आपको बेहतर तालमेल बिठाकर चलने की ज़रूरत रहेगी, अन्यथा पार्टनरशिप टूटने की भी संभावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। पति पत्नी भी आपस में सामंजस्य बिठाकर चलने की ज़रूरत है, इसलिए किसी छोटी मोटी बातों को ज़्यादा ध्यान न देते हुए प्रेम संबंध स्थापित करके चलने, अन्यथा दोनों में भी स्थिति बिगड़ने की संभावना दिखाई दे रही है। मामला कई बार ऐसे समस्याएं हो जाती है कि डाइवोर्स या फिर सेपरेशन तक भी चला जाता है, इसलिए सावधानी पूर्वक आगे बढ़ने की ज़रूरत रहेगी। जो लोग कंस्ट्रक्शन के फील्ड से जुड़े हुए हैं उनके लिए बड़ा ही शुभ समय दिखाई दे रहा है। और साथ ही साथ में जो लोग कोयले का अगर व्यापार करते हैं, शराब का व्यापार करते हैं, ऐसे लोगों के लिए भी बड़ा शुभ समय रहेगा। जो लोग बीमा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी यह महीना बहुत ही हद तक शुभ दिखाई दे रहा है। जो लोग सोने चांदी का व्यापार करते हैं उनके लिए भी यह महीना बहुत ही शुभ रहने वाला है। भाग्य की स्थिति पहले से बहुत ही बेहतर दिखाई दे रही है। भाग्य आपका काफ़ी हद तक आपके साथ होगा, जिससे अपने आप को आप काफ़ी कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। साथ ही साथ में अब आगे बढ़ते हैं, विदेश से संबंधित अगर किसी तरीके का प्लानिंग आप कर रहे हैं, विदेश जाने का जो काफ़ी समय से डिले हो रहा है उसमें आप सफलता की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और आसानी से आप इस महीने विदेश यात्रा कर सकते हैं, या फिर शिक्षा के दृष्टिकोण से अगर आप दूसरे राज्य में जाना चाहते हैं तो वह भी आपके लिए बड़ा शुभ समय दिखाई दे रहा है इस महीने में। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि इस महीने में आपकी जो इनकम है वह किस तरीके की रहने वाली है। इनकम के दृष्टिकोण से देखा जाए तो बड़ा ही शुभ समय दिखाई दे रहा है। और वहीं पे 15 अप्रैल 2020 को सूर्य जब राशि को परिवर्तित करके मेष राशि में उच्चस्थ स्थिति में हो जाएंगे तो वहाँ से सोर्स ऑफ इनकम काफ़ी हद तक बेहतर डेवलपमेंट की तरफ लेकर आपको जाएगा। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद भी इस महीने आप प्राप्त करके काफ़ी हद तक कामयाब रहेंगे। आपका खर्च भी बढ़ने वाला है इस महीने, लेकिन शान और शौकत पर बढ़ेगा। आप किसी भी तरीके के लग्जरी आइटम को खरीदेंगे, चाहे वह आपके लिए गाड़ी हो सकती है या फिर कपड़े हो सकते हैं या फिर कुछ और, ऐसी चीज़ों में आपका खर्च बढ़ सकता है जो आपकी सुविधाओं के लिए हो, इसलिए बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं रहेगी।
अब इस महीने में कुछ सावधानियों को भी बरतना होगा आपके लिए। अब सावधानी बरतने की जहाँ तक बात है, 11 और 12 अप्रैल को आपको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। वहीं पे 23 और 24 अप्रैल को भी आप सावधान रहेंगे तो बहुत ही शुभ समय रहेगा, अन्यथा चोट चपेट लगने की संभावना दिखाई दे रही है या फिर कोई चीज़ चोरी होने की भी संभावना दिखाई दे रही है। इसलिए सावधानी पूर्वक आगे बढ़े। यह महीना आपके लिए बहुत ही शुभ दिखाई दे रहा है। तो मुझे आशा है कि मेरा यह कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं जिससे नई-नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।